डॉक्टर साहब, पाक भारत ताल्लुकात में जो नरमी Ji doctor साहब, पाक भारत ताल्लुकात में नरमी नॉर्मलाइजेशन ज़ाहिर है ये एक दिन में तो मुमकिन नहीं है, इसके पीछे तवील मुज़ाकरात का एक प्रोसेस होता है।
शाजिया वालेकुम सलाम, thank you.
आपने भी आज अपनी रिपोर्ट में जो जिक्र किया कि भारत के साथ बैकडोर चैनल रवाबित पिछले एक साल से जारी हैं, सर इसका क्या बैकग्राउंड है, कैसे ये मामलात शुरू हुए पाँच अगस्त 2019 के बाद?
Shazia, thank you so much for inviting me in your in your program. देखिए, इसके दो फेज़ हैं जो हमें पता चला है, जो पाकिस्तानी सोर्सेज ने, बहुत ही हाईली प्लेस्ड सोर्सेज ने uh, जो हमें कंफर्म किया है, जो चीज़ चीज़ uh, जिस जिन सोर्सेज को मैंने साइट किया है बलूचिस्तान टाइम्स की न्यूज़ रिपोर्ट में, जिसका आप इशारा दे रही हैं। पहला प्रोसेस शुरू हुआ अगस्त 2018 में हिंदुस्तान की national security adviser Ajit Doval और pakistan की इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ के दरमियान, और ये प्रोसेस उस वक्त डिसरप्ट हो गया जब खिलाफ तवक्को हिंदुस्तान की हुकूमत ने अगस्त 2019 का जो है उन्होंने इकदाम किए कश्मीर में। उसके बाद ये कई महीने तक ये प्रोसेस डिसरप्टेड रहा और फिर गुज़िश्ता बरस कहीं मार्च अप्रैल में इस प्रोसेस का दोबारा से आगाज़ हुआ और अब जिस चीज़ को हम देख रहे हैं उसे कम अज़ कम एक साल हो चुका है। ताहम जब हम ये सुनते हैं कि प्रोसेस था चल रहा, एक एंगेजमेंट थी और उसके बावजूद हिंदुस्तान की हुकूमत ने, narendra modi की सरकार ने मकबूजा जम्मू और कश्मीर में, Indian occupied Jammu and Kashmir में उन्होंने पाँच अगस्त 2019 के इकदाम किए, तो ज़ाहिर है हमारे एतमाद को बहुत ठेस लगती है और एक ट्रस्ट जो है वहाँ यहाँ बड़ा डैमेज होता है कि अगर एक प्रोसेस की मौजूदगी में narendra modi की हुकूमत ये इकदाम उठा सकती है तो फिर क्या आगे चलने वाले किसी प्रोसेस पे आप जो है यकीन कर सकते हैं।
एतबार नहीं कर सकते। वेरी ट्रू।
बहरहाल हमारे सोर्सेज यही कहते हैं इस्लामाबाद में, जी जी इस्लामाबाद में सोर्सेज यही कहते हैं कि एंगेजमेंट का प्रोसेस चल रहा है, ये डेड नहीं हुआ। और हमाद अजहर साहब ने जो उस वक्त एक डिक्लेरेशन कर दिया कॉटन और शुगर इंपोर्ट का, ये एक प्री प्री मेच्योर डिसीजन था, प्रीपोस्टरस था। ये गालिबन ये भी हम समझ सकते हैं कि शायद ये एक टेस्ट बैलून था, इसीलिए हमाद अजहर साहब से करवाया गया और ख़ुद प्राइम मिनिस्टर ने, ये कैबिनेट ने नहीं किया। और जब देखा कि उसके ख़िलाफ़ एक अपोजिशन की तरफ से, मीडिया की तरफ से अवामी रद्द-अमल हुआ है, सवाल उठ गए हैं बहुत से कि आखिर जो प्रोसेस अभी।
तो इसको भी हम उस बैकग्राउंड से जोड़ सकते हैं कि सोच समझ कर ये सब कुछ किया गया। पाक भारत की बहाली का जो एक कहना चाहिए जो खबर लोगों के सामने लाई गई, बिल्कुल आपने ये सही कहा, लोगों का लोगों को जज्बात को टेस्ट करने की कोशिश की, रिएक्शन जानने की कोशिश की गई, फिर कैबिनेट के दबाव पर इस चीज़ को वापस ले लिया गया। क्या हम ये कह सकते हैं ये जो बैकग्राउंड राब्ते हो रहे हैं, कोशिशें हो रही हैं, ये उन्हीं कोशिशों के नतीजे में कोशिश करके देखी गई?
जी बिल्कुल शाजिया, मैं आपसे इत्तफ़ाक़ करता हूँ, मैं भी इसी नतीजे पे पहुँचा हूँ कि ज़ाहिर है हमाद अजहर कोई बच्चे नहीं हैं और अकेले वो एक्शन कर भी नहीं सकते थे।
हाँ।
उनसे कहलवाया गया, रद्द अमल देखा गया, ख्याल यही था कि आप अगर ये ट्रेड रिजम्पशन कर देंगे एक अनडिक्लेयर्ड तरीके से तो शायद बात आगे चल जाएगी, लेकिन उसके ख़िलाफ़ अपोजिशन बशमूल ख़ास करके पी एम एल एन की तरफ से और मीडिया की तरफ से जो रिएक्शन और रद्द-अमल हुआ, लोग सटपटा गए, हैरान रह गए कि अचानक ही कैसे चीज़ हो गई है। फिर एहसास हुआ कि ज़ाहिर है इसके लिए कोई पॉलिटिकल होमवर्क और बैकग्राउंड नहीं हुआ था। तो जहाँ एक एंगेजमेंट बहुत मुस्बत और पॉजिटिव स्टेप है, वहाँ ये सवालात उठ रहे हैं कि इस एंगेजमेंट के नतीजे में भारत pakistan को क्या देगा और pakistan भारत को क्या देगा। और भारत के जो modi हुकूमत के जो यहाँ पे गोल्स हैं, उनके जो इंटरेस्ट हैं, वो तो बड़े वाज़ेह और क्लियर हैं कि वो चाहते हैं कि वो दुनिया को बता सकें कि pakistan के साथ उनका एक नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस चल रहा है, बातचीत हो रही है, अगर ट्रेड रिज्यूम हो जाता है तो वो ये कह सकते हैं कि देखिए हमने साउथ एशिया में अमन हासिल कर लिया है, लेकिन pakistan को इसके जवाब में क्या मिलेगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिसका कोई खातिर ख्वाह तसल्ली बख्श जवाब हमें नहीं मिल रहा कि अगर हम ट्रेड रिज्यूम कर लेते हैं।
डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, हम कह सकते हैं कि ये जो सारी आ, हमारे सामने एक नतीजे आ रहे हैं या इसको एक पॉजिटिव जो हम मूव कह रहे हैं, ये जो अमेरिका में नई इंतज़ामिया आई है, बाइडन की इंतज़ामिया आई है, फिर यकीनन भारत को एक चाइना का भी प्रेशर रहा है, तो हम कह सकते हैं कि अगर भारत कुछ बैक फुट पर गया है या एक कदम पीछे हटा है, उसकी वजह यह है कि नई अमरीकी इंतज़ामिया का दबाव और दूसरी तरफ चाइना का जो उन पर दबाव है, ये उसका भी नतीजा हो सकता है।
देखिए, हमारे जो सोर्सेज हैं इस्लामाबाद में वो तो ये कहते हैं कि अमेरिका का इन बैक चैनल जो एंगेजमेंट है बैक चैनल की, इसके साथ अमेरिका का कोई ताल्लुक नहीं है, अमेरिका महज एक ऑब्जर्वर है, एक स्पेक्टेटर है, वो इसे देख रहा है। लेकिन जो इंडिपेंडेंट एनालिस्ट हैं pakistan के, जो सीरियस एनालिस्ट हैं, वो समझते हैं कि इससे, जैसा कि आप कह रही हैं, बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन से इसको अलग हट के नहीं देखा जा सकता, क्योंकि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन narendra modi की हुकूमत को बहुत खुल के एंगेज करना चाहती है, चीन के ख़िलाफ़ उनको बहुत बड़े इत्तेहादी के तौर पे देखती है, क्वाड में भारत को पुश करना चाहती है। वो चाहते हैं कि भारत और pakistan के दरमियान टेंशन्स के जो ऑप्टिक्स हैं कश्मीर के हवाले से उसमें कमी हो, ताकि भारत को एंगेज करने में, और चूँकि फिर गुज़िश्ता दो ढाई बरस में narendra modi के इमेज में भी बड़ी कमी आई है बिकॉज ऑफ जो सिटीज़न अमेंडमेंट एक्ट पे जिस किस्म के फसादात हुए हैं, कश्मीर में जिस किस्म के हालात रहे हैं, माइनॉरिटीज़ का जो ट्रीटमेंट रहा है, तो यहाँ पर narendra modi को फेसलिफ्ट करने की कोशिश कर रही है इंडिया की इस्टेब्लिशमेंट, जिसमें pakistan से टेंशन कम करने का जो एक माहौल का स्पेक्टर है उसे दिखाकर।
हाँ, और सबसे बढ़कर उनके डोमेस्टिक प्रॉब्लम, किसानों की एक बड़ी तहरीक, वहां की ऑपोजिशन का दबाव, इंटरनल प्रॉब्लम्स को भी हम इग्नोर नहीं कर सकते, उसका भी एक प्रेशर है narendra modi पर।
बिल्कुल सही कह रही है आपके, वो तमाम चीज़ों की मौजूदगी में कोशिश ये की जा रही है कि narendra modi के इमेज को ज़रा साफ करके अमेरिका और दुनिया को दिखाया जाए। लेकिन pakistan को क्या मिलेगा, ये वो सवाल है जो सब सब जहनों में है कि अगर हम ये इस ऑप्टिक्स का हिस्सा बन जाते हैं, भारत के साथ आगे बढ़ते हैं। एक पॉजिटिव चीज़ हमारे सामने आई है कि लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर 2003 के सीज़ फायर का अहिया हो गया है, उसकी तजदीद हुई है, और वो एक हमें रिलीफ ज़रूर नज़र आती है कि हम पे वो प्रेशर था। लेकिन इसके अलावा अब तक अगर ट्वीट कर दिया narendra modi ने, ख़त लिख दिया, तो ये तो कोई सब्सटैंटिव चीज़ें नहीं है। हमारे भारत के साथ बहुत से इशूज़ हैं, उसमें इंडस वाटर ट्रीटी है, उसके पानी के इश्यूज़ हैं, सर सर क्रीक का इशू है, सियाचिन का इशू है, और बहुत से इश्यूज़ हैं। फिर सबसे बढ़ के ये कि कश्मीर के जो लोग pakistan के साथ खड़े रहे हैं, जहां एक लाख के करीब इंसानी जानों की कुर्बानी दी चुकी दी, दी जा चुकी है, हम उनको क्या मैसेज यहाँ पे देना चाहते हैं?
कश्मीर।
क्या हम कोई ऐसी डिप्लोमेसी कर सकेंगे जिसके नतीजे में कश्मीरियों के हालात बेहतर हो सकेंगे? क्या उनको भारत के जबर से कोई रिलीफ मिल सकेगी? ये वो सवालात हैं जो पाकिस्तानी नेगोशिएटर्स के ज़हनों में होने भी चाहिए और हमें बताया गया कि उनके ज़हनों में है, लेकिन कोई तसल्ली बख्श हमें जवाब नहीं मिल सका कि pakistan अपनी डिप्लोमेसी के ज़रिए क्या हासिल कर सकेगा अपने लिए और कश्मीरियों के लिए।
तो तो modi के दौरे pakistan को सार्क कॉन्फ्रेंस में शिरकत के तनाजुर में देखा जा रहा है?
जी, बताया यही है सोर्सेज ने कि अगर ये प्रोसेस चल निकले और इसमें कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर होते रहें, एतमाद की फ़ज़ा हो जाए और modi हुकूमत हिंदुस्तानी ऑक्यूपाइड, इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में कोई मीनिंगफुल कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर या एनेबलिंग एनवायरनमेंट पैदा कर देती है, वहाँ के डेमोग्राफिक चेंज को रोकने का गारंटीज़ देती है, पानी के हवाले से गारंटीज़ देती है, कश्मीरी पॉलिटिकल प्रोसेस को ऑटोनॉमी देती है, कश्मीरी कश्मीरियों को आज़ाद कश्मीर और pakistan आने के लिए परमिट पे इजाज़त देती है, इस किस्म की अगर सब्सटैंटिव मेजर करती है तो फिर ये मुमकिन हो सकेगा कि narendra modi सार्क के समिट में शिरकत करें। लेकिन मुझे लग रहा है कि ये एक ये बताया गया है कि ये हो सकता था, ये अभी तक कोई डन डील नहीं है, बिकॉज अभी तक कोई ऐसे कॉन्फिडेंस, अब हम अप्रैल के महीने में हैं और अगले छः महीने में कितने कॉन्फिडेंस मेजर हिंदुस्तान की हुकूमत कर सकेगी, आ, मुझे नहीं लगता कि इतनी चीज़ें हो सकेंगी कि narendra modi आ सकें। मुतवक्को ज़रूर था, ये बताया ज़रूर गया है, ये सोचा ज़रूर गया था, लेकिन लग नहीं रहा।
आजकल तो वैसे भी कोविड है, आपको पता है सारे इवेंट्स वर्चुअल हो रहे हैं, वर्चुअल पर भी ये इवेंट हो जाता है तो आपको नहीं लगता एक बड़ी ये पॉजिटिव पेशरफ्त होगी इस्लामाबाद में अगर हो जाता है ये?
देखिए, अगर narendra modi और अगर शाजिया, अगर सार्क का कोई ऐसा समिट होता है, हाँ। जो सार्क का प्रोसेस रुका हुआ है, वो तो रीजनल ट्रैवल, ट्रेड और कनेक्टिविटी के इशू पे रुका हुआ है। वहाँ पर बहुत सी पेचीदगियाँ हैं उस प्रोसेस को लेकर आगे चलने में। जब तक उसके हवाले से बहुत सा बैकग्राउंड वर्क नहीं होगा, बहुत सी नेगोशिएशंस नहीं होगी, बहुत बातचीत नहीं होगी, वो चीज़ मुझे नहीं लगता कि हो सकेगी।
सही।
सोचा ज़रूर गया होगा, लेकिन ग्राउंड रियलिटी को देखते हुए ऐसा नहीं लगता कि ऐसा हो सकेगा।